शहर की समृद्धि और गौरवशाली इतिहास का प्रतीक व्यंकटेश मंदिर अब व्यंकटेश लोक के नाम से जाना जाएगा। स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहत व्यंकटेश मंदिर के 10 एकड़ क्षेत्र में व्यंकटेश लोक का निर्माण किया जा रहा है, जिसके पहले फेज का लोकार्पण प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान जी के द्वारा हाल ही में किया गया है, जिसे अब आम लोगों के लिए खोल दिया गया है, जहां भारी संख्या में सैलानी पहुंच रहे हैं। व्यंकटेश लोक का नज़ारा बेहद ही खूबसूरत है और आकर्षक है। भगवान वेंकटेश के मंदिर के समीप बने कुंड के चारों ओर भगवान विष्णु के 12 अवतार की 10 फीट ऊंची प्रतिमाएं लगाई गई हैं। साथ ही कुंड के बीचों बीच भगवान विष्णु की विशाल प्रतिमा स्थापित की गई है, जो अपने आप में बहुत ही दिव्य और भव्य है, जो आने वाले सैलानियों को अपनी ओर आकर्षित करती है। कुंड के बाईं ओर पार्क पाथवे सहित बैठक व्यवस्था बनाई गई है, जहां बैठकर सैलानी व्यंकटेश लोक के अद्भुत दृश्यों का आनंद ले सकते हैं। मंदिर परिसर की बाउंड्री वॉल पर बेहद ही खूबसूरत चित्रकला की छाप छोड़ी गई है, जिसमें व्यंकटेश लोक सहित भगवान विष्णु के विभिन्न अवतारों का चित्रण किया गया है। व्यंकटेश लोक की साज सज्जा के लिए विशेष तरह की लाइट्स का उपयोग किया गया है, ताकि लोक की भव्यता को निखारा जा सके और सैलानियों को आकर्षित किया जा सके। व्यंकटेश लोक के लोकार्पण के बाद से प्रतिदिन हजारों की संख्या में सैलानी यहां पहुंच रहे हैं और देर शाम तक मंदिर परिसर पर बैठकर खूबसूरत व्यंकटेश लोक का दीदार करते हैं। वहीं व्यंकटेश लोक इस समय शहरवासियों की पहली पसंद बना हुआ है, जहां फोटोशूट और सेल्फी लवर का हुजूम बना ही रहता है। पहले फेज के लोकार्पण के बाद जब से व्यंकटेश लोक को आम जनमानस के लिए खोला गया है, यहां सैलानियों की भीड़ लगी ही रहती है। लेकिन इस खूबसूरत व्यंकटेश लोक के पहले फेज की सुंदरता के साथ ही लोगों को व्यंकटेश लोक के दूसरे फेज को लेकर ही निगाहें टिकी हुई हैं और उन्हें उम्मीद है कि जल्द से जल्द इसका भी काम पूरा करके जनता के लिए इसे समर्पित कर दिया जाएगा।